हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal Gautam 783 पर। आज है 17 November 2023 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 17 November 2023 के Daily Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। और आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और इस टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। इस वीडियो के लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो चलिए चलते हैं आज के अपने टॉपिक की ओर। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, भारत ने एलओसी और एलएसी पर तैनात करने के लिए किस देश से फोर हर्मीस 900 ड्रोन खरीदा? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी इजराइल। तो अपने देश भारत ने एलओसी और एलएसी पर तैनात करने के लिए इजराइल देश से फोर हर्मीस 900 ड्रोन खरीदा। हैदराबाद में अडानी एरोस्पेस ने रक्षा विभाग और इजराइल के एल्बिट सिस्टम के साथ पार्टनरशिप की है। अब इजराइल जो देश है इसकी राजधानी जेरूसलम है। इजराइल की मुद्रा है इजरायली न्यू शेकेल और इजराइल के प्रधानमंत्री हैं बेंजामिन नेतन्याहू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और अमेरिका के पांचवें टू प्लस टू मंत्री स्तरीय वार्ता का आयोजन कहां पर किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी दिल्ली। तो हाल ही में अपने देश भारत और अमेरिका देश के पांचवें टू प्लस टू मंत्री स्तरीय वार्ता का आयोजन दिल्ली में किया गया है। इस वार्ता में भारत की ओर से भारत के रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह और विदेश मंत्री एस जयशंकर ने तथा अमेरिका की ओर से अमेरिकी रक्षा सचिव लॉयड ऑस्टिन और विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने भाग लिया और इस वार्ता के दौरान रक्षा और प्रौद्योगिकी संबंधित मुद्दों पर चर्चा की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में दुनिया का सबसे ऊंचा लकड़ी का टावर बनाने की संभावना व्यक्त की है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी ऑस्ट्रेलिया।
तो हाल ही में ऑस्ट्रेलिया देश में दुनिया का सबसे ऊंचा लकड़ी का टावर बनाने की संभावना व्यक्त की है। ऑस्ट्रेलिया दुनिया की सबसे ऊंची लकड़ी की इमारत का टावर बनाएगा, जिसकी ऊंचाई होगी एक सौ इक्यानवे दशमलव दो मीटर। अब ऑस्ट्रेलिया जो देश है इसकी राजधानी कैनबरा है और ऑस्ट्रेलिया देश की मुद्रा है ऑस्ट्रेलियाई डॉलर और वहाँ के प्रधानमंत्री हैं एंथोनी अल्बनीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश की नौसेना के बीच बोंगो सागर 23 का आयोजन किया गया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी बांग्लादेश। तो हाल ही में भारत और बांग्लादेश की नौसेना के बीच बोंगो सागर 23 का आयोजन किया गया है। भारतीय नौसेना और बांग्लादेशी नौसेना ने बोंगो सागर 23 का आयोजन किया और ये आयोजन कब से कब तक किया? 7 नवंबर 2023 से लेकर 9 नवंबर 2023 तक। और कहाँ पर किया? उत्तरी बंगाल की खाड़ी में। और इसका संस्करण कौन सा था? ये चौथा संस्करण था। अब बांग्लादेश जो है इसकी राजधानी ढाका है और बांग्लादेश की मुद्रा है टका और प्रधानमंत्री है यहाँ की शेख हसीना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में समुद्र के अंदर ज्वालामुखी विस्फोट हो जाने के बाद किस देश को एक नया द्वीप मिला है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी जापान। तो हाल ही में समुद्र के अंदर ज्वालामुखी विस्फोट हो जाने के बाद जापान देश को एक नया द्वीप मिला। टोक्यो से 1200 किलोमीटर दक्षिण में समुद्र के अंदर ज्वालामुखी विस्फोट के बाद एक नया द्वीप बना। इसका व्यास लगभग 100 मीटर है और यह एक फीटोमैग्मेटिक विस्फोट था। यह मैग्मा के पानी के साथ संपर्क के परिणामस्वरूप होने वाला एक प्रकार का विस्फोट है। अब जापान जो देश है इसकी राजधानी टोक्यो है, मुद्रा है जापान की जापानी येन और जापान के प्रधानमंत्री हैं फुमियो किशिदा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय नवाचार को अर्थ शॉट पुरस्कार 2023 दिया गया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C S four S technology. तो हाल ही में एस फोर एस टेक्नोलॉजी को अर्थ शॉट पुरस्कार 2023 दिया गया है। पांच विजेताओं को वर्ष 2023 के लिए अर्थ शॉट पुरस्कार दिया गया। इसमें एक भारतीय सौर ऊर्जा संचालित तकनीकी उद्यम एस फोर एस टेक्नोलॉजी है। साथ ही इसमें एक भारतीय मूल के अमेरिकी द्वारा स्थापित स्टार्टअप भूमित्र भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस शहर में 22 लाख दिए जलाकर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए अयोध्या। तो हाल ही में अयोध्या शहर में 22 लाख दिए जलाकर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है।
उत्तर प्रदेश सरकार ने अयोध्या में 22 लाख से अधिक दिए जलाकर एक नया विश्व रिकॉर्ड बनाया। 2017 में अयोध्या में दीपोत्सव की शुरुआत हुई थी। सरकार ने 2017 में लगभग इक्यावन हजार दिए जलाए थे। 2022 में राम की पैरी घाटों पर 17 लाख से अधिक दिए जलाए गए। उत्तर प्रदेश सरकार ने पूरे आयोजन को लागू करने के लिए 25,000 कर्मचारियों को तैनात किया था। दिवाली की पूर्व संध्या पर दीपोत्सव पर निकाले गए जुलूस में रामायण, रामचरितमानस और विभिन्न सामाजिक मुद्दों पर आधारित 18 झांकियां शामिल थीं और राम मंदिर का उद्घाटन 22 जनवरी 2024 को होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूके कैबिनेट के फेरबदल में नए विदेश सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी डेविड कैमरन। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं डेविड कैमरन और इन्हीं को यूके कैबिनेट के फेरबदल में नए विदेश सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। यूनाइटेड किंगडम के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने एक महत्वपूर्ण कैबिनेट फेरबदल किया। पूर्व प्रधानमंत्री डेविड कैमरन को ब्रिटेन का नया विदेश सचिव नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में तीव्र भूकंप के बाद आपातकाल की घोषणा की गई है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए आइसलैंड। तो हाल ही में आइसलैंड देश में तीव्र भूकंप के बाद आपातकाल की घोषणा की गई है। आइसलैंड ने देश के दक्षिण पश्चिम रेकजेंस प्रायद्वीप में भूकंप के कई झटकों के बाद आपातकाल की घोषणा कर दी है। इसे देखते हुए ग्रिंडाविक शहर के लोगों को जल्द से जल्द अपने घर छोड़ने को कहा गया है। अब आइसलैंड जो देश है इसकी राजधानी है रेकजाविक और मुद्रा है आइसलैंडिक क्रोना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नई चेतना 2.0 अभियान किस मंत्रालय द्वारा चलाया जाएगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी ग्रामीण विकास मंत्रालय। तो नई चेतना 2.0 अभियान ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा चलाया जाएगा। ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा 25 नवंबर से नई चेतना 2.0 अभियान किया जाएगा। इस अभियान का आयोजन जेंडर आधारित हिंसा से बचे लोगों की सामूहिक रूप से मदद करने के लिए किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी के हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन बनी है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए डायना एडुलजी। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं डायना एडुलजी और यही आईसीसी के हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर बनी है।
पूर्व कप्तान डायना एडुलजी पहली भारतीय महिला क्रिकेटर बन गईं जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी आईसीसी ने अपने हॉल ऑफ फेम में शामिल किया है। उनके साथ भारत के पूर्व सलामी बल्लेबाज वीरेंद्र सहवाग और श्रीलंका के अरविंद डिसिल्वा को भी यह सम्मान मिला। तीनों को उनके करियर की शानदार उपलब्धियों के लिए यह सम्मान दिया गया। एडुलजी भारतीय महिला टीम की कप्तान रहीं और बाद में क्रिकेट प्रशासक भी बनी। अब आईसीसी का पूरा नाम है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। इसकी स्थापना हुई थी 1909 में और इसका मुख्यालय है दुबई में और आईसीसी के अध्यक्ष हैं ग्रेग बार्कले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट के पास 21,500 फीट से स्काई डाइव करने वाली पहली महिला कौन बनी है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी शीतल महाजन। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं शीतल महाजन और यही माउंट एवरेस्ट के पास 21,500 फीट से स्काई डाइव करने वाली पहली महिला बनी है। भारतीय स्काई डाइव शीतल महाजन ने दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट के सामने 21,500 फीट की ऊंचाई से हेलीकॉप्टर से छलांग लगाकर स्काई डाइव करने वाली पहली महिला बन गई हैं, जिसके बाद वह 17,444 फीट की ऊंचाई पर काला पत्थर की चोटी पर उतरी। वह एक प्रसिद्ध भारतीय स्काई डाइवर हैं जिनके पास कई स्काई डाइविंग रिकॉर्ड हैं और 2001 में चौथे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने बिली जीन किंग कप 2023 का खिताब जीता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी कनाडा। तो हाल ही में कनाडा देश ने बिली जीन किंग कप 2023 का खिताब जीता है। कनाडा ने इटली को 2-0 से हराकर बिली जीन किंग कप का खिताबी मुकाबला जीत लिया है। प्रतियोगिता के 60 साल के इतिहास में यह पहली बार है जब कनाडा ने यह खिताब जीता है। अब कनाडा जो देश है इसकी राजधानी ओटावा है, मुद्रा है डॉलर और प्रधानमंत्री है यहाँ के जस्टिन ट्रूडो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया और प्रशांत के लिए World Organisation for Animal Health क्षेत्रीय आयोग का तैंतीसवां सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए नई दिल्ली। तो एशिया और प्रशांत के लिए World Organisation for Animal Health यानी डब्ल्यू ओ एच क्षेत्रीय आयोग का तैंतीसवां सम्मेलन नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। भारत ने विश्व पशु स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू ओ एच के एशिया और प्रशांत क्षेत्रीय आयोग के तैंतीसवें सम्मेलन की मेजबानी की।
तेरह से 16 नवंबर 2023 तक यह कार्यक्रम नई दिल्ली शहर में आयोजित किया गया। World Organisation for Animal Health यानी डब्ल्यू ओ एच की स्थापना 1924 में हुई थी और इसका मुख्यालय है पेरिस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में समान नागरिक संहिता अपनाने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा बना है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी उत्तराखंड। तो हाल ही में समान नागरिक संहिता अपनाने वाला पहला भारतीय राज्य बना है उत्तराखंड। सर्वोच्च न्यायालय की सेवानिवृत्त न्यायाधीश रंजन देसाई की अध्यक्षता वाले एक पैनल ने उत्तराखंड में यूसीसी कार्यान्वयन के लिए मसौदा रिपोर्ट पूरी कर ली है। उत्तराखंड सरकार समान नागरिक संहिता विधेयक को पारित करने के लिए राज्य विधानसभा का एक विशेष सत्र का आयोजित करने की योजना बना रही है। अब उत्तराखंड जो राज्य है इसकी राजधानी क्या है? उत्तराखंड की दो राजधानियां हैं, एक देहरादून है, एक गैरसैंण है। अब देहरादून जो राजधानी है वो सर्दियों के लिए है और गैरसैंण जो राजधानी है वो गर्मियों के लिए है। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी और राज्यपाल हैं गुरमीत सिंह। कल की वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि किस बैंक को business change maker of the year 2023 से सम्मानित किया गया है और इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन ए आरबीआई। तो आरबीआई को business change maker of the year 2023 से सम्मानित किया गया है और इस क्वेश्चन का आंसर लगभग सभी स्टूडेंट्स ने सही बताया था। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में आईसीसी ने किस देश के क्रिकेट बोर्ड को सस्पेंड कर दिया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।